बहुत दूर तक जाना पड़ता है सिर्फ ये जानने के लिए कि नस्दी कौन है वक्त आपका है चाहो तो सोना बना लो चाहो तो सोने में गुजार दो वक्त हाला देखकर बदलता है और अपने मौका देखकर बुरा करने का विचार आए तो कलपे टालो अच्छा करने का विचार आए तो आज ही कर डालो पीट हमेशा मजबूत रखनी चाहिए क्योंकि शावासी और दोखा दोनों पीट पीछे से ही मिलते हैं सचे इंसान को जूटे इंसान से अकसर ज़्यादा सफाई देनी पड़ती है सच को तमीज ही नहीं बात करने की चूट को देखो कितना मीठा बोलता है पर्खो तो कोई अपना नहीं समझो तो कोई पराया नहीं कई बाहर मन करता है हार मान लूँ लेकिन बाद में याद आता है अभी तो मुझे बहुत लोगों को गलत थाबित करना है यह वो दौर है जहां मासुमियत को बेवकुफी कहा जाता है अपनी उम्र और पैसों पर कभी घमंड मत करना क्योंकि जो चीजें गिनी जा सके वो यकीनन खत्म हो जाती है मेरी मंजले मेरे करीब है इसका मुझे एहसास है घमंड नहीं मुझे अपने एरादों पर ये मेरी सोच और होसले का विश्वास है आधी जिन्दगी गुजार दी हमने पढ़ते पढ़ते और सीखा क्या एक दूसरे को नीचा दिखाना जीवन में इतना तो संगर्श कर लेना चाहिए कि अपने बच्चे का आत्म विश्वास बढ़ाने के लिए दूसरों का उधारन न देना पड़े दूसरों के बुरे वक्त पे हसने वालो वक्त जब भी शिकार करता है तो वो हर दिशा से वार करता है माबाप की नसियत सबको बुरी लगती है लेकिन माबाप की वसियत सबको अच्छी लगती है उड़ा देती है नीदे कुछ जिम्मेदारिया घर की रात में जागने वाला हर शक्स आशिक नहीं होता उमीद हमें कभी भी छोड़ कर नहीं जाती बस हम ही उसे छोड़ देते हैं दुनिया के सबसे मुश्किल कामों में से एक है समस्दारों को समझना लोग बदलते नहीं बेनकाब होते हैं कदर करने वाले को हमेशा बेकदर लोग ही मिलते हैं न किसी के अभाव में जीओ न किसी के प्रभाव में जीओ ये जिन्दगी है आपकी आप अपने स्वभाव में जीओ अक्सर अकेले पंज से वही गुजरता है जो जिन्दगी में सही फैसलों को चुनता है उपर वाला मौच में आए तो सरताज बना देता है और जरासी नजर फेर ले तो महताज बना देता है अपनी जिन्दगी से कभी नाराज मत होना क्या पता आप जिसी जिन्दगी दूसरे लोगों का सपना हो बहुत मजबूत हो जाते हैं वो लोग जो अंदर से तूट जाते हैं जिन्दगी को इतनी सस्ती मत बनाओ कि दो कोड़ी के लोग खेल कर चले जाए मैं जानता हूँ कि मैं कुछ तो हूँ क्योंकि वो कोई भी चीज बेकार नहीं बनाता परक्ता रहा उम्र भर ताकत दवाओं की दंग रह गया देखकर ताकत दवाओं की रभू कहते हैं तू सोने से पहले सब को माफ कर मैं उटने से पहले तुझे माफ कर दूँगा अकेली रहना अच्छा है बजाए उनके साथ रहने के जिने तुमारी कद्र नहीं जिन्दगी एक ऐसी किताब है जिसके हजारों पन्ने अभी तक आपने नहीं पड़े हैं किसी ने क्या खूब लिखा है मैं पसंद तो बहुत हूँ सब को पर जब उनको मेरी जरूरत होती है तब कभी मैं अपने हाथों की लकीरों में ना उलजा क्योंकि मुझे पता था कि किस्मत का लगा भी बदला जा सकता है दरदर भटक रही थी पर दर नहीं मिला उस मा के चार बेटे हैं पर रहने को घर नहीं मिला जिन्दगी जीने के दो तरीके हैं एक तो जो पसंद है उसे हासल करो और दूसरा जो हासल है उसे तुम पसंद करना सीख लो चीजों की कीमत मिलने से पहले होती है और इनसान की कीमत कोने की बाद चाहे कसूर किसी का भी हो लेकिन रिष्टे में आशू हमेशा बेकसूर के ही बहते हैं कोई भरोसा तोड़े तो उसका भी धन्यावाद करें वह हमें सिखाते हैं कि भरोसा बहुत सोच समझ कर करना चाहिए तुम्हारे दिल की चुबन भी जरूर कम होगी किसी के पाउं से काटा निकाल कर तो देखो जिसके पास उमीद है वह लाख बार हार के भी नहीं हारता विजिता वो नहीं बनते जो कभी असफल नहीं हुए हैं बलकि वो बनते हैं जो कभी भी हार नहीं मानते मुफ्त में सरफ माबाप का प्यार मिलता है इसके बाद दुनिया में हर रिष्टे के लिए कुछ न कुछ चुकाना पड़ता है गैर थे कौन, अपने थे कौन हम ये समझ न पाए हमने देखा जिदर भी चहरे बदले से नजर आए इनसान की समझ सरफ इतनी है कि उसे चानवर कहो तो नाराज हो जाता है और शेर कहो तो खुश हो जाता है हार से डर जाने से बहतर है जीप की कोशिशों में मर जाना बेजती का जवाब इतने इज़त के साथ दीजिए कि सामने वाला भी शर्मिंदा हो जाए हमारी आँक अक्सर वही लोग खोलते है जिन पर हम आँक बंद करके भरोसा करते है ख्वाइश बले ही छोटी हो लेकिन उसे पूरा करने के लिए दिल जिद्धी होना चाहिए जो चीज आपको चैलेंज करती है वही आपको चेंज कर सकती है मेरे अपनोंने धक्का मारा मुझे डबोने के लिए फाइदा ये हुआ साहब मैं तैर ना सीख गया हर रोता हुआ लमहा मुस्कुराएगा सब्र रख है दोस्त वक्त अपना भी आएगा अजीब शब्द है सौरी इनसान कहे तो जगडा खतम टॉक्टर कहे तो इनसान खतम इनसान खुद की गलती पर अच्छा वकील बन जाता है और दूसरों की गलती पर सिधा जज बन जाता है कैसे नादान हैं हम दुखाता है तो अटक जाते हैं सुखाता है तो भटक जाते हैं मुझे अकेले चलने में बड़ा मज़ा आता है ना कोई आगे चलता है ना कोई पीछे चूटता है खुदा महंगी घड़ी सब को दे पर मुश्किल घड़ी किसी को ना दे उसके साथ रहो जिसकी तब्यत खराब हो लेकिन उनके साथ कभी मत रहो जिनकी नियत खराब हो जिनकी काम्या भी नहीं रोकी जा सकती उनकी बदनामी शुरू की जाती है अगर कोई आप से कुछ मांगे तो दे दिया करो, शुक्र करो उपर वाले ने आपको देने वालों में रखा है मांगने वालों में नहीं आप चितना कम बोलोगे लोग आपको उतना ही जादा सुनना चाहेंगे जो तुम्हें सच में चाहेगा वो तुमसे कुछ नहीं चाहेगा वक्त अच्छा जरूर आता है पर वक्त पर ही आता है माना दुनिया बुरी है सब जगह दोखा है किन्तु हम तो अच्छा बने हमें किसने रोका है आपके करम ही आपकी पहचान है वरना एक नाम के हजारों इनसान है वक्त ने फसाया है लेकिन परेशान नहीं हूँ मैं हालातों से हार जाओं वो इनसान नहीं हूँ मैं संसार में केवल मनुष्य ही एक मातर ऐसा प्राणी है जिसका जहर उसके दातों में नहीं, बातों में है लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं यह भी आप सोचेंगे, तो फिर लोग क्या सोचेंगे संबंध आत्मा से हो, तो दिल नहीं भरा करते लोगों को इस बात से फर्क नहीं पड़ता कि आप खुश हो या नहीं उन्हें फर्क इस बात से पढ़ता है कि आप उन्हें खुश रखते हो या नहीं कपड़े और चेहरे अक्सर जूत बोला करते हैं इंसान की असलियत तो वक्त पताता है जब तक आप अपनी समस्याओं एवं कठनाईयों की वज़े दूसरों को मांगते हैं तब तक आप अपनी समस्याओं एवं कठनाईयों को मिटा नहीं सकते अपनों को हमेशा होने का एहसास दिलाओ परना वक्त आपके अपनों को आपके बिना जीना सिखा देगा बाश्या तो वक्त होता है इंसान तो यूहीं गुरूर करता है जब लोग आपका मुकाबला नहीं कर सकते तब वो आपसे नफरत करने लगते हैं इस्जत भी मिलेगी, दौलत भी मिलेगी सेवा करो माबाप की, जन्नत भी मिलेगी जस्से उम्मीद हो, अगर वही दिल दुखा दे तो पूरी दुनिया से भरुसा उड़ जाता है सारी दुनिया कहती है, हार मान लो लेकिन दिल धीरे से कहता है एक बार और कोशिश कर, तू जरूर कर सकता है अपने रास्ते खुद चुनिये क्योंकि आपको आपसे भेतर और कोई नहीं जानता किसी के पैरों में गिर कर कामिया भी पाने के बदले अपने पैरों पे चल कर, कुछ बनने की ठान लो जलील न किया करो किसी फकीर को ए दोस्त वो भीख लेने नहीं, तुम्हें दुआएं देने आता है जिस दिन आप अपनी हसी के मालिक खुद बन जाओगे तब आपको कोई भी नहीं रुडा सकता निंदा से घबरा कर अपने लक्षकों ना छोड़े क्योंकि लक्षके मिलते ही निंदा करने वालों की राय बदल जाती है किसी को इतना महत्व नहीं देना चाहिए कि वो हमारे चहरे से मुस्कान ही छीन ले वानी में अजीब ताकत होती है कड़वा बोलने वाले का शहग भी नहीं बिगता और मीठा बोलने वाले की मिर्ची भी बिग जाती है जो इनसान जितना खामोश रहता है वो अपनी इस्ज़त को उतना ही महफूज रखता है हर वक्त हद से जादा रुलाता है वो हम सपने में भी जिसको रोने नहीं देते यो तो जिन्दगी में आवाज देने वाले धेरों मिल जाएंगे लेकिन बैठिये वहाँ जहां अपने पन का एहसास हो कितना ही खुश रहने की कोशिश कर लो लेकिन जब कोई याद आता है तो सच में बहुत रुलाता है महबत या इस्जत किसी को इतनी भी मत दो कि वो अपनी आकात ही भूल जाए माफ बार बार कीजिए लेकिन विश्वास सिर्फ और सिर्फ एक बार ही कीजिए दर्द होता है ये देखकर तेरे पास सब के लिए वक्त है बस मुझे छोड़ कर दुनिया फरेब करके हुनरमंद हो गई और हम एकबार करके गुनागार हो गए दर्द गम डर जो भी तेरे अंदर है खुद के बनाए पिंज्रे से बाहर निकल फिर देखना तू भी एक सिकंदर है जिसे मैं की हवा लगी उसे फिर न दवा लगी न दुआ लगी जिस दिन आप अपनी हसी के मालिक खुद बन जाओगे तब आपको कोई भी नहीं रुला सकता रिष्टे और रास्ते तब खतम हो जाते हैं जब पाव नहीं दिल ठक जाते हैं जिनकों मेरी कदर नहीं अब मुझे भी उनकी कोई फिक्र नहीं मैं तुझ से नहीं तेरे वक्त से नाराज हूँ जो कभी तुझे मिला ही नहीं मेरे लिए उजाले की कदर उसे होती है जिसने जिन्दगी में अंधेरा देखा हो प्यार करो उसे जो तुम से प्यार करे खुझ से भी जादा तुम पे एत्बार करे तुम बस एक बार कहो कि रुको दो पल और वो उन दो पलों के लिए पुरी जिन्दगी इंतिजार करे गल्ती ये हुई हमसे कि उसे जान से ज़्यादा चाहने लगे क्या पता था मेरी इतनी परवाँ उसे लापरवाँ कर देगी उसकी कदर करने में कभी देर मत करना जो इस दौर में भी तुम्हें वक्त देता है